हेलो दोस्तों, वेलकम टो माई चैनल, आज आपनों को मैं बताऊंगा कि कीलर्गो 980 को वाइस कमांड से कैसे कंट्रोल कर सकते हो आप, वाइस कमांड गूगल असिस्ट जो आप है, वो यूज़ करके कर सकते हो, आपको पहले उसको इंस्टाल करना है, तो इंस्टाल करने के लिए, आप पहले प्ले स्टोर पर जाएए, और गूगल असिस्टेंट करके टाइप कीजिए, मैं अलड़ी रेडी करके रखा हूँ, और मेरे इसमें अलड़ी इंस्टाल है, इसलिए अपडेट करके आ रहा है, लेकिन आपके सिस्टम में इंस्टाल न नहीं कर रहा हूं क्योंकि यह already installed है बाद में पहली बार जब open कर सकते हो आप उसको आप assistant बे click कीजिए और यह ऐसे प्रॉंक करेगा set google as the default assist app to access your assistant so आप यहां next क्लिक कीजिए यहां के next क्लिक कीजिए तभी आपको यह window आएगा यहां क्लिक कीजिए अभी आपको यहां जो none है उसको क्लिक करना है उसको google करके क्लिक करना है और यह alert आएगा ok कीजिए यहां default assist app google होना चाहिए अभी दिखाता हूँ कि यह कैसे कम करता है map में भी कम करता है और spotify open के कर सकते हैं इसको use करके मैं अभी बोल दूगा hey google take me home head west on 9th crossroad toward 5th main road then turn left on to 5th main road hey google show me the nearest restaurant here's what i found along your route for show me the nearest restaurant okay अब यह दिखा रहा है रेस्टोरेंट कांसा है मेरे मैं जहां कड़ा हूँ वहां आसपास so यह बहुत होता है जब आप ड्राइव करते हो दोस्तों यह एक use है और मैं दूसरा use बता दूंगा जो आप ड्राइव करते हैं तो यह ड्राइव करते हुए आपका नजर सामने रोड पे होना चाहिए और इस display system में नहीं होना चाहिए तो जब भी आपको spotify open करना पड़ेगा तो केसे करेंगे हे गूगल ओपन स्पॉर्टिफाई ओपन हो गया मैं अभी प्ले कैसे करेंगे यह प्ले नहीं होगा यहां से हे गूगल प्ले स्पॉर्टिफाई सांग वो नहीं होता है वो कुछ अलगी प्ले होगा जो मैं अभी म्यूट करता हूँ और अगर आपका track से प्ले करना है तो आप इसको open करके बाद में यह जो button है mode switch उससे प्ले कर सकते हो नहीं तो आप जब भी बोलते हो ए गूगल और वो सौंग का नाम बोलना चाहिए टीक से तभी यह open करेगा यह गूगल बहुत sensitive है जब भी मैं बात करता हूँ है गूगल बोलता हूँ it is listening to us दोस्तों यह एक बहुत अच्छा सा आप है जो मैं इससे समझा की share करना अच्छा है आप भी install कीजिए इसके लिए keylargo ही नहीं आप किसी android music system में इसको install कर सकते हो और यह seamlessly work होगा map में work होगा map का destination बताएंगे तो work होगा अगर आप restaurant, hotel, coffee shop पूछेंगे तो उसके लिए easy होगा या petrol bunk और nearest petrol bunk और spotify में भी use होगा दूसरा भी आप अपन कर सकते हैं लेकिन मैं ज्यादा अपने गाड़ी में spotify और map ही use करता हूं इसलिए मैं पिछले दो महिने से continuously use कर रहा था तो कुछ problem नहीं इस्यूस नहीं इसलिए सोचा कि मैं आपकी साथ share करो थैंकि दोस्तों वीडियो complete देखने के लिए प्रीज सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए मैं अच्छा अच्छा ऐसी ही वीडियो डालते रहा हूंगा थैंक यू फूर था सब्सक्राइब